नमस्ते एंड वेलकम फ्रेंड्स, मैं हूँ कोमल। आज के वीडियो में हम बात करेंगे अपने एपरवेल प्लांट के ऊपर। इस प्लांट के ऊपर काफ़ी बार काफ़ी सारे क्वेश्चन अलग अलग आते रहते हैं, तो कई बार पॉसिबल नहीं होता है कि हर कमेंट का सेपरेट मैं आंसर दूँ, क्योंकि कई चीज़ें होती हैं जो ना बोल कर ही समझा हम सकते हैं। तो इस प्लांट को मेरे हस्बैंड करीब से करीब तीन साल पहले लेकर आए थे। इन्हीं दिनों में मानसून के टाइम पर हम इसको लेकर आए थे और देखिए इसकी अब हाइट तीन फुट से भी ऊपर जा चुकी है। जब ये प्लांट आया था तो बहुत ही छोटा प्लांट था। अच्छा, मैं आपको बता दूँ, अगर आप लोग भी गमले में किसी फ्रूट वाले प्लांट को लगाना चाहते हैं, आपको शौक़ है कि आप टेरेस पे, आप पे कच्ची ज़मीन ग्राउंड नहीं है तो, और आपको बहुत शौक़ है कि आप फ्रूट वाला प्लांट लगाएँ, तो ये बेस्ट फ्रूट प्लांट है। बहुत ईजिली ये ग्रो हो सकता है। इसके अलावा कुछ चीज़ें मैं ऐसी बताऊँगी कि और भी प्लांट अगर आप लगाना चाहते हैं फ्रूट वाले तो वो भी हेल्पफुल रहेगा। अगर आप ये सारी इन्फॉर्मेशन, ये जो केयर एंड टिप्स मैं आपको बताऊँगी वो फॉलो करें तो। तो देखिए, जब ये प्लांट आया था तो बहुत छोटा प्लांट था। तो जब कोई प्लांट छोटा होता है, अगर हम ज़मीन में लगा रहे हो तब तो कोई बात नहीं, अगर हम गमले में लगा रहे हो तो उसकी जो एज होती है, साइज होता है, उस हिसाब से हमें लगाना चाहिए। तो मैंने इसको एक छोटे गमले में लगाया था। देखिए, ये जो प्लास्टिक का गमला है इसमें मैंने लगाया था और मैं बार बार रिपोर्ट नहीं करना चाहती थी, तो मैंने इसके जो नीचे बहुत सारे होल थे वो बिल्कुल भी बंद नहीं करे और मैंने एज इट इज़ इसमें लगा दिया था। मुझे मालूम था जैसे जैसे इसकी हेल्थ बढ़ेगी, अगर ये खुद को ग्रो अच्छे से कर पाएगा तो इसकी जड़ें नीचे निकल के इस क्यारी में फैल जाएंगी। तो देखिए, काफ़ी बड़ी हमारी क्यारी है और ये क्यारी यहाँ से लेके यहाँ तक फैली हुई है, तो हमने इस क्यारी में से लगाया है। अगर आप कोई फ्रूटिंग वाला प्लांट लगाना चाहते हैं तो कम से कम आठ से बीस इंच तक के गमले में लगाएं तो आपके लिए अच्छा, उसकी जो हेल्थ है अच्छी रहेगी और वो फ्रूट फ्रूटिंग भी करेगा। इसके अलावा अगर आप इस तरह की क्यारी नहीं बना सकते तो आप पॉली बैग जो आते हैं बड़े बड़े, मेरे पास दो प्लांट और हैं जो बड़े से पॉली बैग में लगे हुए हैं और वो थोड़े इजी भी रहते हैं, हल्के रहते हैं, उसमें हम काफ़ी सारी मिट्टी भर सकते हैं। तो एक मिनट में आपको वो भी दिखाती हूँ। तो देखिए, इधर आपको एक मेरा चीकू का प्लांट है और इसके पास में ये मेरा अनार का प्लांट है। ये मैंने पॉली बैग में लगा रखा है। ये 18 इंच, 18 से या 20 इंच बड़ा है और बहुत अच्छे से ही ग्रो हो रहा है। साथ में हमारी तुरई की बेल भी इस पर चढ़ी हुई है जो अलग गमले में लगी हुई है, बहुत अच्छे से ग्रो हो रही है। तो कुछ इस तरीके से आप अपने प्लांट को, फ्रूटिंग वाले प्लांट को बड़े गमले में लगाइएगा। इसकी मिट्टी बहुत वेल ड्रेन तैयार करिएगा। बहुत ज़्यादा चिपचिपी मिट्टी या कठोर मिट्टी, चिकनी मिट्टी हो तो उसमें आप रेवर गोबर खाद और रिवर सैंड का यूज़ करना बिल्कुल भी ना भूलें। अच्छा, अब हम बात करेंगे कि हम इसको खाद कैसे देते हैं और कटिंग आज तक मैंने इसकी कटाई छटाई बिल्कुल भी नहीं करी है। अच्छा, अब हम इसको बात करेंगे खाद हम इसको कैसे देते हैं। वैसे तो टाइम टू टाइम मैं इसको दो तीन महीने में खाद देती रहती हूँ। इसके अलावा जो हमारे पूजा के फूल होते हैं वो भी हम इसी क्यारी में डालते हैं। जो पूजा का वेस्टेज होता है तो नदी और तालाबों को गंदा करने से अच्छा है कि आप अपने किसी गमले में या आप इस तरह की क्यारी में उसको डालिए ताकि वो आपका यूज़ भी हो जाए। तो हम करते रहते हैं, लेकिन साल में दो बार मैं इसको बहुत अच्छे से गोबर खाद, बर्मी कंपोस्ट और इसके अलावा गोबर खाद, वर्मी कंपोस्ट और सरसों खली की खाद इक्वल मात्रा में, बराबर मात्रा में मिलाकर इसको देती हूँ। यहाँ बिल्कुल जड़ों के पास नहीं डालते हैं, अलग थोड़ा थोड़ा दूर पे हम डाल देते हैं। तो इस तरीके से इसकी हेल्थ बहुत अच्छी है। देखिए गाइस, बहुत जल्दी से इसमें फ्लावरिंग, फ्रूटिंग शुरू हो जाएगी। और हाँ, जब भी आप कोई भी फ्लावर या फ्रूटिंग वाला प्लांट अगर लगाना चाहते हैं तो कई बार आपकी शिकायतें आती हैं कि फल नहीं बन रहे हैं या फूल झड़ जा रहे हैं या <clears throat> फल भी छोटे से निकल के झड़ जा रहे हैं। तो उसके बहुत ज़्यादा रीज़न होते हैं कि आपने उसे छोटे गमले में लगा रखा है या बहुत ज़्यादा आप उसको वाटरिंग कर रहे हैं या फिर उसको अच्छी मात्रा में धूप नहीं मिल पा रही। तो कभी भी अगर आप फल वाले प्लांट लगाइएगा तो ध्यान रखिएगा कि उसको बहुत अच्छे से धूप मिले। और देखिए हमारा प्लांट कितना अच्छा हेल्दी हो चुका है। तो कुछ छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपके जो है बहुत अच्छा आपका भी प्लांट हो जाएगा। और जल्दी ही इस प्लांट पे फ्लावरिंग जैसे ही ये जो सर्दियां हैं, वो सॉरी ये बारिशें हल्की हल्की ख़त्म होंगी तो इसमें देखिए ये जो टहनियाँ है इसमें हल्के हल्के वाइट कलर के फूल निकलने लगेंगे। बहुत जल्दी ही वो फ्लो जो है फ्रूट में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो मैं आपके संग में दिखाऊंगी। अच्छा, अगर आप देखना चाहते हैं कि इस पर फ्रूटिंग कैसी हुई थी, बहुत ही अच्छी हमारी सेपल बेर पे फ्रूटिंग होती है, तो आप मेरे पुरानी वीडियो देख सकते हैं या आप मेरे शॉर्ट वीडियो देख सकते हैं। मैंने उसमें करीब सात से आठ आठ महीने पुरानी आप वीडियो देखिएगा तो उसमें आपको मिल जाएगा। और इस तरीके की काफ़ी सारी जानकारी मैं साझा करती रहती हूँ जो होती है काफ़ी low budget and no maintenance के साथ में। तो फिर से मिलेंगे एक नई जानकारी नई वीडियो के साथ में। Thank you and thanks for watching. और आज मेरी आवाज़ थोड़ी ख़राब है, उसके लिए सॉरी।